जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SP classes में। दोस्तों आज की वीडियो में हम hindi sahitya से संबंधित महत्वपूर्ण question answer लेकर आए हैं आपके लिए, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ें। टेलीग्राम ऐप में आप सर्च करें I A S study track, यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो भी वीडियो बनाते हैं उसकी जो पीडीएफ फाइल रहती है वह हम टेलीग्राम ग्रुप में आपके लिए उपलब्ध कर देते हैं, तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। तो चलिए आज का अपना जो फर्स्ट क्वेश्चन है कि कबीर किस काव्य धारा के कवि हैं? तो कबीर जो है यह किस काव्य धारा के कवि हैं? ज्ञानमार्गी। ज्ञानमार्गी आपका जो है यहाँ पर राइट answer होगा। अगला क्वेश्चन, डॉक्टर कृष्ण शंकर शुक्ल ने आचार्य केशवदास पर एक समीक्षात्मक पुस्तक लिखी थी, उस पुस्तक का नाम क्या है? answer बनता है तो आप कमेंट में जरूर बताएं क्या होगा इसका answer. तो इसका राइट answer है केशव की काव्यकला। केशव की काव्यकला जो है यहाँ पर सही answer होगा। अगला क्वेश्चन है, व्याकरण की दृष्टि से प्रेम शब्द क्या है? क्या है व्याकरण की दृष्टि से बताना है प्रेम शब्द क्या है। तो आपका answer होगा भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा जो है आपका राइट answer होगा कि व्याकरण की दृष्टि से प्रेम शब्द क्या है, तो आपका answer है भाववाचक संज्ञा। अगला क्वेश्चन, चौपाई के चारों चरणों में कितनी मात्राएं होती हैं? तो जल्दी से बताइए अगर आपसे answer बनता है, चौपाई के चारों चरणों में कितनी मात्राएं होती हैं? राइट answer आपका यहाँ पर होगा सोलह है। सोलह आपका यहाँ पर जो है राइट answer होगा। अगला क्वेश्चन, हिंदी का पहला दैनिक समाचार पत्र कौन सा था? हिंदी का पहला दैनिक समाचार पत्र कौन सा था? तो राइट answer क्या है इसका? तो इसका राइट answer है उदंत मार्तंड जो है आपका राइट answer होगा। हिंदी का यह पहला समाचार पत्र था दैनिक। अगला क्वेश्चन है, आनंद कादम्बिनी पत्रिका के संपादक कौन थे? तो इस पत्रिका के संपादक बताना है यहाँ पर। राइट answer क्या होगा? आ, आ, आनंद कादम्बिनी पत्रिका जो थी इसके संपादक, तो इसके संपादक कौन थे? चौधरी बद्री नारायण प्रेमघन आपका जो है यहाँ पर सही answer होगा। अगला क्वेश्चन है, धातु सेन प्रसाद के किस नाटक का पात्र है? तो धातु सेन बताना है, धातु सेन प्रसाद के किस नाटक का पात्र है? तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस का राइट answer होगा स्कंदगुप्त।
स्कंदगुप्त आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में से किसमें व्यंजन संधि है? तो बताइए निम्नलिखित में से जो शब्द हैं किसमें व्यंजन संधि है? तो आपका राइट आंसर होगा सत्कार। सत्कार आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि रसिक प्रिया के रचयिता हैं। most important question है, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर चालीस, रसिक प्रिया के यहाँ पर रचयिता बताना है। तो रसिक प्रिया के जो रचयिता हैं वह कौन है? केशवदास। केशवदास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से अर्धस्वर कौन सा है? तो अर्धस्वर बताना है यहाँ पर। तो अर्धस्वर है आपका या। क्या है? या। कि अर्धस्वर कौन सा है? तो आपका आंसर होगा या। अगला क्वेश्चन है, भरत मुनि ने अपभ्रंश को नाम दिया है। भरत मुनि ने अपभ्रंश को नाम दिया है, तो क्या नाम दिया है? तो भरत मुनि ने अपभ्रंश को नाम दिया है अशुद्ध भाषा। अशुद्ध भाषा नाम दिया है। अगला क्वेश्चन, चोल शासकों की भाषा क्या थी? चोल शासकों की भाषा क्या थी? तो क्वेश्चन नंबर तैतालीस का राइट आंसर क्या होगा? तो चोल शासकों की जो भाषा थी वह क्या थी? तमिल। तमिल इनकी जो भाषा थी किसकी? चोल शासकों की। अगला क्वेश्चन, जन्मेजय का नांग नागयज्ञ किसकी कृति है? जन्मेजय का नागयज्ञ किसकी कृति है? क्वेश्चन नंबर चवालीस। तो इसका जो राइट आंसर होगा जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। जन्मेजय का नागयज्ञ यह कृति है किसकी? जयशंकर प्रसाद जी की यह कृति है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि छायावादी कवियों ने जब आध्यात्मिक प्रेम को अपनी कविता में व्यक्त किया तो ऐसी कविताओं को किस वाद के अंतर्गत रखा गया? तो कौन सा वाद है जिसके अंतर्गत इन कविताओं को रखा गया? छायावादी कवियों ने जब आध्यात्मिक प्रेम को अपनी कविताओं में व्यक्त किया तो ऐसी कविताओं को किस वाद के अंतर्गत रखा गया? रहस्यवाद। रहस्यवाद जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि काव्य क्षेत्र में प्रबंध शिरोमणि की उपाधि किसे दी गई है? तो यहाँ पर आपके लिए काव्य क्षेत्र में बताना है कि काव्य क्षेत्र में प्रबंध शिरोमणि की उपाधि किसे दी गई है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स का राइट आंसर है मैथिली शरण गुप्त। मैथिली शरण गुप्त आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि तोड़ती पत्थर कविता के कवि हैं।
तोड़ती पत्थर यह एक कविता है, तो इसके कवि कौन है? तोड़ती पत्थर। तो तोड़ती पत्थर कविता है जो इसके कवि हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो निराला जी इस कविता के कवि हैं। कौन सी कविता है? तोड़ती पत्थर। अगला क्वेश्चन कि कौन सी बोली पश्चिम हिंदी की नहीं है? तो पश्चिम हिंदी की बोली नहीं है तो कौन सी नहीं है? तो आपका आंसर है बघेली बोली। बघेली बोली जो है यह पश्चिम हिंदी जो है बोली नहीं है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि इनमें से इनमें संयुक्त व्यंजन कौन सा है? तो यहाँ पर संयुक्त व्यंजन बताना है, तो संयुक्त व्यंजन कौन सा है यहाँ पर? ज्ञा। ज्ञा जो है यह संयुक्त व्यंजन है। अगला क्वेश्चन, जायसी ग्रंथावली के संपादक का नाम है। जायसी ग्रंथावली संपादक हैं तो कौन है इसके जायसी ग्रंथावली के संपादक? तो राइट आंसर है आपका रामचंद्र शुक्ल। रामचंद्र शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर होगा कि जायसी ग्रंथावली के संपादक हैं तो रामचंद्र शुक्ल। अगला क्वेश्चन, वीर रस का स्थायी भाव कौन सा है? तो वीर रस का स्थायी भाव क्या है? तो आपका आंसर है उत्साह है। क्या है? उत्साह है। वीर रस का स्थायी भाव है क्या? उत्साह है। अगला क्वेश्चन, रामचरितमानस किस भाषा में लिखी गई? Most important question, Ramcharitmanas जो है यह किस भाषा में लिखी गई है? तो रामचरितमानस जो है यह लिखी गई है अवधी भाषा। अवधी भाषा में यह लिखी गई है रामचरितमानस। अगला क्वेश्चन है कि चंदन विष व्याप्त नहीं, चंदन विष व्यापत नहीं, लिपटे रहत भुजंग, पन, इस पंक्ति के आपके लिए रचयिता बताना है। तो कौन है इस पंक्ति के रचयिता? चंदन विष व्यापत नहीं, लिपटे रहत भुजंग, तो यह पंक्ति के रचयिता हैं रहीम। कौन है? रहीम जी इस पंक्ति के जो है रचयिता हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि गीतांजलि के रचयिता कौन है? तो जो गीतांजलि है इसके रचयिता हैं रविंद्रनाथ टैगोर। कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर चौवन का, रविंद्रनाथ टैगोर। अगला क्वेश्चन है कि शिव शंभू के चिट्ठे से संबंधित रचनाकार हैं, तो इसके रचनाकार बताना है शिव शंभू के चिट्ठे, तो इसके रचनाकार हैं कौन? बाल मुकुंद गुप्त। बाल मुकुंद गुप्त आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। दक्षिण भारत में हिंदी भाषा के क्षेत्र में किसने प्रचार प्रसार किया है? तो दक्षिण भारत में हिंदी भाषा के क्षेत्र में किसने प्रचार प्रसार किया है? तो आपका आंसर होगा सी राजगोपालाचारी। सी राजगोपालाचारी। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस पुस्तक में भ्रमर गीत का प्रसंग है? तो क्वेश्चन नंबर अंठावन, 58 का राइट आंसर बताना है कि निम्न में से किस पुस्तक में भ्रमर गीत का प्रसंग है? तो आपका राइट answer होगा सूरसागर। सूरसागर आपका यहाँ पर सही answer होगा। अगला question, मानवीकरण अलंकार का प्रयोग किस प्रकार की कविता में हुआ है? तो जो मानवीकरण अलंकार है इसका प्रयोग किस प्रकार की कविताओं में हुआ है? तो इसका प्रयोग जो हुआ है वह नई कविता में हुआ है। नई कविता में मानवीकरण अलंकार का जो है प्रयोग हुआ है। अगला question है, अनिल का पर्यायवाची शब्द है। तो क्या है अनिल? अनिल है, इसका जो पर्यायवाची शब्द है कौन सा है? तो अनिल का पर्यायवाची यहाँ पर है पवन। पवन आपका राइट answer होगा। अगला question है, बिपाशा पत्रिका का प्रकाशन किस प्रदेश से हुआ है? बिपाशा पत्रिका का प्रकाशन बताना है। question number इकसठ, राइट answer क्या होगा कि बिपाशा पत्रिका है जो इसका प्रकाशन किस प्रदेश से हुआ है? तो आपका answer है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश आपका यहाँ पर सही answer होगा। बिपाशा पत्रिका का प्रकाशन हुआ है उत्तर प्रदेश से। अगला question है, नीलकमल में कौन सा समास है? most important question, जल्दी से बताइए। नीलकमल, नीलकमल में कौन सा समास है? तो नीलकमल में है कर्मधारय समास। कौन सा? कर्मधारय समास है नीलकमल में। अगला question है, शेष कादम्बरी के रचयिता हैं। तो बताइए शेष कादम्बरी के रचयिता कौन है? question number तिरसठ का राइट answer बताएं। शेष कादम्बरी के रचयिता हैं तो अलका सरावगी। अलका सरावगी आपका यहाँ पर जो है राइट answer होगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। यह वीडियो आपके लिए कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं और ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल एस पी क्लासेस को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ें। टेलीग्राम ऐप में आप सर्च करें I A S study trick, यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो वीडियो बनाते हैं उसकी जो पीडीएफ फाइल रहती है वह हम आपके लिए टेलीग्राम ग्रुप में उपलब्ध कर देते हैं। तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें और आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करना ना भूलें। फेसबुक में आप सर्च करें S P classes YouTube channel, यहाँ से आप हमारे जो फेसबुक पेज है इसको भी लाइक करना ना भूलें। आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।